तो कल यानी कि 1 फरवरी 2023 के दिन हमारे फाइनेंस मिनिस्टर श्रीमती निर्मला सीतारमन जी ने जब Union Budget प्रेजेंट किया साल 2023-24 के लिए, तो उन्होंने बहुत सारी घोषणाएं की, लेकिन जो सबसे पॉपुलर और जो सबसे चर्चित घोषणा रही वो रही Income Tax एग्जेम्पशन लिमिट की बढ़ोतरी। साल 2023-24 फाइनेंशियल ईयर के लिए जो Income Tax की स्लैब है उसे बढ़ा दिया गया है और बढ़ाकर जो एग्जेम्पशन लिमिट है उसे 5 लाख से 7 लाख कर दिया गया है और साथ में कुछ Income Tax slab को भी यहाँ पर इंट्रोड्यूस कर दिया गया है, जो अब नई रिजीम होगी हमारी साल 2023-24 से जब भी हम Income Tax की रिटर्न को फाइल करेंगे एज ए डिफॉल्ट। एक बात आपको और ध्यान में रखनी है, जो old regime थी वो अभी यहाँ पर कम्प्लीटली हटाया नहीं गया है। अगर कोई व्यक्ति चाहे तो old regime के तहत भी अपनी Income Tax रिटर्न को फाइल कर सकता है, लेकिन एज ए डिफॉल्ट जो ये नई टैक्स स्लैब है यही यहाँ पर शो करेगी और उसके बाद उन्हें डिसाइड करना होगा, उन्हें चूज करना पड़ेगा जो old tax regime है वो, और उसके बाद ही अंडर old tax regime वो अपनी Income Tax रिटर्न को फाइल कर सकते हैं। जब इस डिसीजन की घोषणा हुई तो लगभग सभी सोशल मीडिया चैनल, लगभग सभी न्यूज़ चैनल जो नेशनल न्यूज़ चैनल है, उन्होंने इसे एक मतलब मास्टर स्ट्रोक बताया प्रेजेंट गवर्नमेंट की। लेकिन बहुत सारे ऐसे भी लोग हैं जो इसे सिर्फ एक गिमिक कहते हैं, क्योंकि अगर इसकी तुलना old tax regime के साथ करें विथ एग्जेम्पशन, यहाँ पर जो नई टैक्स स्लैब लगाया गया है वहाँ पर अगर इसे अगर हम सिलेक्ट करते हैं तो जो भी टैक्स एग्जेम्पशन हमें अंडर पीपीएफ मिला करती थी, अंडर एलआईसी प्रीमियम में मिला करती थी, अंडर हाउस रेंट की जो भी इंटरेस्ट है उस पर मिला करती थी, ये सभी जो एग्जेम्पशन है वो यहाँ पर नहीं मिलेगी अंडर New Tax Regime. लेकिन जो old tax regime है वहाँ पर ये टोटल जो भी एग्जेम्पशन थे वो यहाँ पर अभी भी मिला करेगी। तो इसीलिए बहुत सारे लोग इसे गिमिक भी कह रहे हैं। तो आज की वीडियो में मैं कुछ स्लाइड्स के थ्रू आपको दिखाने वाला हूँ ये जो नई टैक्स रिजीम है वो वाकई में इतनी बेनिफिशियल है कि जिससे कि ये जो old tax regime है उसको ये कम्प्लीटली डिमोलिश कर दे, या फिर जो old tax regime है वही वाकई में आपके लिए ज़्यादा बेनिफिशियल है। तो आज दूध का दूध और पानी का पानी फाइनली इस वीडियो को देखने के बाद मुझे लगता है हो जाएगा। नमस्कार दोस्तों, मैं हूं Biraj और आपका स्वागत है मेरे चैनल biraj ki baatein में। तो चलिए आज की वीडियो को फटाफट शुरू करते हैं। New tax regime financial year 2023-24, 3 lakh तक मुझे एक भी रुपये Income Tax पे नहीं करना पड़ेगा। 3 से 6 लाख के बीच 5%, 6 से 9 लाख के बीच 10%, 9 से 12 लाख के बीच 15%, 12 से 15 लाख के बीच 20% और 15 लाख से ऊपर मुझे 30% Income Tax पे करना पड़ेगा। फिर आ जाती है old tax regime, यहाँ पर 2.5 लाख तक मुझे एक भी रुपये Income Tax पे नहीं करना पड़ेगा। 2.5 से 5 लाख के बीच 5%, 5 से 7.5 लाख के बीच 20%, 7.5 से 10 लाख के बीच 20%, 10 से बारह, साढ़े बारह लाख के बीच 30%, साढ़े बारह लाख से 15 लाख के बीच 30% और 15 लाख से ऊपर मुझे 30% ही Income Tax पे करना पड़ेगा, प्लस एडिशनल 4% मुझे एज ए सेस पे करना पड़ेगा। यहाँ पर अगर हम old tax regime की बातें करें तो अप टू 5 लाख रुपये मुझे टैक्स की रिबेट मिल जाते हैं, क्योंकि 2.5 लाख तक तो मुझे एक भी रुपये Income Tax पे नहीं करना पड़ेगा। लेकिन अगर मेरी इनकम 5 लाख रुपए है तो ढाई लाख तक तो एक भी रुपये टैक्स पे नहीं करना पड़ेगा, लेकिन जो अलग से ढाई लाख आ जाती है, मतलब जो नेक्स्ट ढाई लाख है वहाँ पर मुझे पाँच परसेंट तो जो Old Tax Regime है उसके हिसाब से टैक्स पे करना पड़ता, ये जो हो जाती है बारह हज़ार पाँच सौ रुपये। लेकिन अंडर एट्टी सेवन ए बारह हज़ार पाँच सौ रुपये की टैक्स रिबेट आ जाती है अंडर Old Tax Regime, तो उसके हिसाब से मुझे एक भी रुपये अंडर फाइव लाख एक भी रुपये as a income tax पे नहीं करना पड़ेगा। अब अगर हम ओल्ड New Tax Regime की बातें करें तो यहाँ पर सात लाख रुपए तक मुझे एक भी रुपये Income Tax पे नहीं करना पड़ेगा, क्योंकि यहाँ पर तीन लाख तक तो मुझे Income Tax की फुल रिबेट है, एक भी रुपये मुझे एज ए टैक्स पे नहीं करना है। लेकिन जो नेक्स्ट तीन लाख आ जाती है, तीन प्लस तीन प्लस एक, तो यहाँ पर आ जाती है जो नेक्स्ट तीन लाख है वहाँ पर पाँच परसेंट, तो पाँच परसेंट आ जाती है पंद्रह हज़ार रुपये। फिर जो एक लाख बच जाते हैं उस पर दस परसेंट जो हो जाती है दस हज़ार रुपये। तो टोटल टैक्स मुझे पे करना पड़ेगा पच्चीस हज़ार रुपये। लेकिन अगर मेरी इनकम सात लाख से नीचे है तो एक भी रुपये मुझे टैक्स पे नहीं करना है, क्योंकि एट्टी सेवन ए के अंदर पच्चीस हज़ार रुपये तक अब जो टैक्स की रिबेट है उसे बढ़ा दिया गया है। अब से मेरी इनकम पाँच लाख रुपए तक तो मुझे Old Tax Regime में टैक्स पे नहीं करना है, और जो नई टैक्स रिजीम है वहाँ पर सात लाख रुपए तक टैक्स पे नहीं करना पड़ता। लेकिन अगर मेरी इनकम आठ लाख रुपए है तो उसके हिसाब से जो Old Tax Regime है तो मुझे टैक्स पे करना पड़ेगा बहत्तर हज़ार पाँच सौ रुपये। कैसे? ढाई लाख रुपए तक एक भी रुपये मुझे टैक्स पे नहीं करना पड़ेगा। फिर जो नेक्स्ट ढाई लाख आ जाती है वहाँ पर मुझे पाँच परसेंट जो कि हो जाती है बारह हज़ार पाँच सौ रुपये पे करना है। फिर जो नेक्स्ट ढाई लाख आ जाती है वहाँ पर मुझे बीस परसेंट जो पचास हज़ार रुपये हो जाती है, और जो नेक्स्ट पचास हज़ार यानी कि ढाई लाख ढाई लाख ढाई लाख साढ़े सात लाख होते हैं, जो एक्स्ट्रा जो नेक्स्ट पचास हज़ार आ जाती है तो उस पर मुझे बीस परसेंट, क्योंकि ये जो साढ़े सात से दस लाख के बीच की स्लैब है उसके अंडर आ जाती है, तो वहाँ पर मुझे दस हज़ार रुपये टैक्स पे करना पड़ेगा। तो मेरी जो टोटल टैक्स पेएबल है वो बहत्तर हज़ार पाँच सौ रुपये आ जाती है। ये तब होगा जब मैंने किसी भी अदर इंस्ट्रूमेंट में इन्वेस्टमेंट नहीं किया है, जो टैक्स सेविंग इंस्ट्रूमेंट है वहाँ पर इन्वेस्टमेंट नहीं किया है। तो अगर हम नई टैक्स रिजीम की बातें करें तो सेम आठ लाख रुपए पर मुझे तीन लाख रुपए तक तो एक भी रुपये Income Tax पे नहीं करना है। फिर जो नेक्स्ट तीन लाख रुपए आ जाती है वो पाँच परसेंट की ब्रैकेट में आती है, तो पंद्रह हज़ार रुपये हो जाती है Income Tax. फिर जो उसके बाद जो दो लाख बच जाता है, तीन प्लस तीन छः लाख हो जाती है, उसके बाद दो लाख को बढ़ा दे तो आठ लाख हो जाती है, तो वहाँ पर दस परसेंट मुझे टैक्स पे करना पड़ेगा, क्योंकि ये छः से नौ लाख के बीच के ब्रैकेट की बात है। तो बीस हज़ार रुपये हो जाती है, तो टोटल टैक्स पेबल आ जाती है पैंतीस हज़ार रुपये से। अगर मेरी इनकम बारह लाख रुपये है तो मुझे एक लाख बहत्तर हज़ार पाँच सौ रुपये पे करना है। आप देख सकते हैं कैलकुलेशन। और ठीक उसी तरह से अगर हम New Tax Regime की बातें करें तो बारह लाख पर मुझे नब्बे हज़ार रुपये पे करना पड़ सकता है। अब खुद ही देख सकते हैं कैलकुलेशन, यहाँ पर एक लाख बहत्तर हज़ार कैसे हुई और नब्बे हज़ार कैसे हुई। अगर कोई डाउट है तो नीचे कमेंट सेक्शन में लिखिएगा, मैं आपके डाउट्स को क्लियर कर दूंगा।
अब से मैंने थोड़ी सी जो टैक्स सेविंग इंस्ट्रूमेंट है वहाँ पर इन्वेस्टमेंट कर रखा है, तो old tax regime के अंदर तो मुझे टैक्स की रिबेट मिल जाती है, तो 8 लाख रुपए मेरी इनकम है और मैंने अंडर एट्टी सी एक लाख पचास हज़ार रुपये तक टैक्स यहाँ पर इन्वेस्टमेंट कर रखा है। स्टैंडर्ड डिडक्शन पचास हज़ार रुपये आ जाती है, हाउस रेट इंटरेस्ट पचास हज़ार रुपये है और जो एन पी एस है अंडर एट्टी सी सी भी पचास हज़ार रुपये। तो मेरी जो टोटल यहाँ पर टैक्स सेविंग इंस्ट्रूमेंट में इन्वेस्टमेंट है वो 3 लाख रुपए है। तो ये जो 3 लाख रुपए है ये आउटराइटली पाँच जो 8 लाख रुपए मेरी टोटल इनकम है वहाँ से घट जाएगी। तो जो ग्रॉस इनकम आएगी मेरी डिडक्शन के बाद 5 लाख रुपए, जो कि जिस पर हमें टैक्स पे करना पड़ेगा। तो यहाँ पर मेरी जो टोटल टैक्स पेएबल आ जाती है वो आ जाती है तेरह हज़ार रुपये, क्योंकि मुझे 4% सेस भी पे करना है। अब यही चीज़ अगर मैं आ, जो मेरी 12 लाख की इनकम है तो वहाँ पर भी अगर मैं सेम ही रखूँ तो मुझे ninety six thousand two hundred rupees as a tax pay करना पड़ेगा। आप कैलकुलेशन खुद ही यहाँ पर देख सकते हैं। अगर कोई डाउट है तो नीचे कमेंट सेक्शन में लिखिएगा। तो देखा ना आपने, ये जो नए Income Tax slabs है जो गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने अभी इंट्रोड्यूस किया है, ये इतने भी प्रॉफिटेबल नहीं है जितनी इसकी चर्चा हो रही है, क्योंकि अगर आपकी इनकम 7 लाख से नीचे है तब तो आपके लिए ये काफ़ी प्रॉफिटेबल है, लेकिन अगर आपकी इनकम 7 लाख से ऊपर है तो मुझे लगता है जो old tax regime है वो आपके लिए काफ़ी ज़्यादा प्रॉफिटेबल हो सकता है। क्योंकि अगर आपकी इनकम 7 लाख से ऊपर है तो अभी तक तो आपने कुछ ऐसे इंस्ट्रूमेंट पे इन्वेस्टमेंट कर ही रखा हो जहाँ पर आपको टैक्स की रिबेट मिल रही हो, चाहे वो insurance की प्रीमियम हो, चाहे वो पीपीएफ अकाउंट हो, या फिर कुछ ऐसे इंस्ट्रूमेंट जो Income Tax की रिबेट आपको दे देती है। आप अपने हिसाब से अपनी जो भी टैक्स की लायबिलिटीज़ है उसको यहाँ पर कैलकुलेट कीजिएगा और उसके बाद ही डिसाइड कीजिएगा कौन सी आपके लिए ज़्यादा प्रॉफिटेबल है। लेकिन एक बात आपको ध्यान में रखनी है, अगर आपकी आप जब भी टैक्स रिटर्न हमें फाइल करेंगे तो ये जो ये नई टैक्स स्लैब है ये ही एज ए डिफॉल्ट आपको शो करेगी। और एक बात मैं आपको कहना चाहता हूँ, अगर मेरी इनकम 7 लाख से नीचे है तब तो मुझे एक भी रुपये टैक्स पे नहीं करना पड़ेगा, लेकिन अगर मेरी इनकम 7 लाख से एक भी रुपये ज़्यादा है तो मुझे Income Tax पे करना पड़ेगा। तो यहाँ पर अगर इनकम में दस या बीस रुपये, मैं तो कहूँगा 100 रुपये की भी अगर डिफरेंस आ जाए ना तो आपकी जो नेट सैलरी है वो आपकी घट जाएगी। आपको इन सैलरी ज़्यादा मिलती है, आपकी इनकम ज़्यादा होगी, लेकिन जो नेट सैलरी है वो यहाँ पर घट जाएगी क्योंकि आपको Income Tax पे करना पड़ेगा। तो ये भी आपको ध्यान में रखनी है। इसीलिए मैं इसे फुल्ली एक मास्टर स्ट्रोक भी नहीं कहूँगा और फुल एक गिमिक भी नहीं कहूँगा, क्योंकि ये कुछ लोगों को प्रॉफिट दे, देने वाली है, लेकिन मुझे लगता है बहुत सारे ऐसे लोग होंगे जो ये जो नई टैक्स रिजीम है इसको अभी फॉलो नहीं करने वाले हैं। आशा है इस वीडियो को देखकर आपको कुछ नई इन्फॉर्मेशन मिला होगा, और अगर मिला है तो मेरे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब करें, सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस करें जिससे कि मेरे ऐसे नए वीडियोस की नोटिफिकेशन तुरंत आपके पास मिल जाया करेगी। तो चलिए मिलते हैं अपने अगले वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय, टेक केयर।